और सब सब सारे दुकानदारों का सिर्फ यही मिजाज होता है, दूना पे सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट एक ही दिन में एक ही रात में जो है करोड़पति बनना चाहते हैं और दस हज़ार बीस हज़ार रुपये कमाना चाहते हैं, लेकिन कमा नहीं पाते हैं जो है। एक ही रात में एक ही दिन में जो है दस हज़ार बीस हज़ार कमाना चाहते हैं, लेकिन कमा नहीं पाते हैं जो है। और बहुत से दुकानदारों को देखा गया है कि उनकी दुकानदारी छः महीना साल भर में जो है टूट जाती है, उनके ग्राहक जो है बिखर जाते हैं। तो बिखरने का यही। प्रिय दोस्तों, मित्रों, व्यापारी बंधुओं, कैसे हो आप? मैं तो यही आशा करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और मेरी यही दुआ भी है हमारे देश के जितने भी बिजनेसमैन, व्यापारी, आवाम पब्लिक है, सबके लिए कि आप जहाँ भी रहिए खैरियत से रहिए, खुशहाल रहिए। दोस्तों मित्रों, kapde ke business mein kitna profit करना चाहिए, kapde ke business mein kitna profit होता है और कपड़े का बिज़नेस कितना प्रॉफिट से जो है लंबे लॉन्ग टाइम तक जो है आप कर सकते हैं जो है और इसमें सफल रह सकते हैं जो है। आज हम इसी पे बात करेंगे कि हकीकत में जो है कितना मार्जिन, कितना प्रॉफिट रखें तो जो है बढ़िया रहेगा। देखिए, अगर व्यापारी कुछ दुकानदार ऐसे होते हैं जो दूना पे बिज़नेस करते हैं, जैसे मान के चलिए अगर कोई साड़ी की ख़रीदारी जो है चार सौ रुपये का कर लिए तो उसका रेट आठ सौ रुपये रख देते हैं जो है। कोई साड़ी की ख़रीदारी छः सौ रुपया रख लिए तो उसका रेट बारह सौ रख देते हैं। कोई साड़ी की ख़रीदारी जो है आठ सौ रुपया रख लिए तो उसका रेट सोलह सौ रुपया रख देते हैं। ऐसे भी दुकानदार होते हैं। कुछ दुकानदार ऐसे होते हैं कि चार सौ रुपये की कोई चार सौ रुपये का कोई बच्चे का कपड़ा है तो सीधे जो है उसका जो है डेढ़ गुना कर देते हैं। कोई लोग दो गुना कर देते हैं, कोई लोग डेढ़ गुना कर देते हैं, यानी कि साठ सत्तर परसेंट मुनाफा ऐड कर देते हैं जो है। देखिए, जब भी कोई ग्राहक अगर आपके शॉप पे आता है और जब आप रेट बताते हैं तो पता चलता है कि जब आप रेट बताए जो है किसी बच्चे के कपड़े का चार सौ रुपये कीमत, और अगर वो कह देगा कि मैं आपको दो सौ रुपये दूंगा तो और उससे ज़्यादा नहीं दूंगा। ज़्यादा अगर मार्जिन रखेंगे और ज़्यादा फ़ायदा रखेंगे तो ग्राहकों को खुद ब खुद अंदाज़ा हो जाता है कि आ, आप जो है मुझे ज़्यादा बता रहे हैं, क्योंकि ग्राहक भी होते हैं जो हर समय उनको कपड़ा पहनना है तो हर समय कपड़ा पहनते हैं, हर दुकान पे विज़िट करते हैं, तो उनको भी जो है रेट का एक बखूबी एक अंदाज़ा होता है जो है, वो भी जो है रेट लगाना जानते हैं। तो अगर आपको कोई ग्राहक जो है चार सौ रुपये आपने बताया और उसको उस ग्राहक ने जो है आपको कह दिया कि भाई मैं दो सौ रुपये दूंगा जो है, और दो सौ रुपये दूंगा, और आपके शॉप पे पहले से ऑलरेडी ग्राहक जो है बैठे हुए हैं जिनको जो है आठ दस हज़ार रुपये का कपड़ा लेना है। अब भाई जो है वो दो सौ कह दिया, आप कहे कि नहीं नहीं इतने का नहीं होगा, और जो है तो वो दस आदमी के बीच में जब वो रेट लगाएगा ना, तो जो ज़्यादा कपड़ा खरीदने वाले रहते हैं, जो पुराने अच्छे ग्राहक भी रहते हैं, उनका भी माइंड जो है डिस्टर्ब हो जाता है। तो जब आप दूना आमदनी रखते हैं जो है तो आपको दुश्वारी होती है। फिर यही होता है कि कपड़ा जो है कभी बीस रुपये फ़ायदे में बिकता है, कभी तीस रुपये फ़ायदे में बिकता है, कभी पचास रुपये फ़ायदे में बिकता है जो है। हाँ, एक चीज़ है कि मोल चाल के बिज़नेस में जो है ज़्यादा फ़ायदे के बिज़नेस में जो है दो चीज़ होता है जो है, कभी कभी दुकानदार को फ़ायदा होता है, कभी कभी ग्राहक को फ़ायदा होता है। लेकिन देखिए मोल चाल का बिज़नेस है उसके तरीक़ेकार अलग है। अब और जो है लेकिन ये है कि अगर आप जो है अपनी दुकान को, अपने शॉप को एक अच्छे तरीके से लॉन्ग टाइम तक चलाना चाहते हैं, अच्छे तरीके से आगे डेवलप अगर आप करना चाहते हैं, तो देखिए मेरा आजमाई हुई मेरी बात है जो है, आप जो है अच्छे तरीके से जान लीजिए कि अगर आप जो है सीमित मार्जिन रखिएगा तो हर समय कामयाब रहिएगा। अब सीमित सीमित मार्जिन क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई कपड़ा आपका सौ रुपये का ख़रीदा हुआ है तो पैंतीस से चालीस परसेंट अगर आप रखेंगे तो अगर मान लीजिए चालीस परसेंट ही आपने रख दिया, पैंतीस परसेंट ही रख दिया, तो सौ रुपये का एक सौ पैंतीस रुपये आपने रख दिया। अब ग्राहक को आप जो है एक सौ पैंतीस रुपये बताए तो ग्राहक को खुद ब खुद लगेगा कि आप रेट सही बता रहे हैं। फिर आपको आपके यहाँ जगह ही नहीं बचेगा जो है, आप सीधे कह देंगे भाई देखिए मेरा रेट सीमित रहता है, मैं ज़्यादा जो है मोल भाव नहीं करता हूँ, आपको जो है दस रुपये जो है डिस्काउंट कर दे रहा हूँ या फिर दस परसेंट डिस्काउंट कर दे रहा हूँ जो है। तो इस तरह से ग्राहक को भी समझ में आता है, ज़्यादा आपसे झिझक नहीं करता है, आसानी से आपको जो है दस रुपये कम दे के, पाँच रुपये कम दे के कपड़ा लेके चला जाता है। इस इसी तरह से अगर कोई साड़ी है और साड़ी पे जो है चार सौ रुपये की साड़ी है और चालीस परसेंट आपने ऐड कर दिया तो एक सौ साठ यानी कि पाँच सौ साठ रुपये हो गया। तो जब आप उसको पाँच सौ साठ रुपये बताएंगे तो कितना भी वो दस बीस रुपये कम करके आपको पाँच सौ पाँच सौ रुपये दे करके चला जाएगा। अगर चार सौ रुपये का चीज़ आप सीधे उसको आठ सौ बताएंगे तो वो आठ सौ बताएंगे तो रिएक्शन यही होगा कि उसको महसूस हो जाएगा जो है कि आप जो है ज़्यादा बता रहे हैं। जब उसको महसूस हो जाएगा कि आप ज़्यादा बता रहे हैं तो वो सीधे जो है आपके आठ सौ रुपये के सामान को जो है सीधे वो चार सौ रुपया ही रेट लगा देगा, यानी कि ऐसा रेट लगा देगा कि जितना का आपका ख़रीदा होगा जो है। अब बताइए उस स्थिति में आप क्या करिएगा जो है, तो आपको ये थोड़ा सा उस स्थिति में आपको यही कर मजबूरी हो जाएगी। तो या तो आप उसके रेट पे दीजिए या फिर वो ग्राहक जो है किसी दूसरे शॉप पे चला जाए। अब मजबूर फिर आप यही करते हैं कि दस बीस रुपये इधर उधर करके कुछ बात करके साढ़े चार सौ रुपये में बेचते हैं, चार सौ सत्तर रुपये में बेचते हैं, या फिर जो है चार सौ अस्सी रुपये में बेचते हैं, या फिर चार सौ बीस तीस रुपये में ही बेचते हैं जो है। तो भाई मैं आपसे यही कहूँगा कि जब आपको इतने ही का बेचना है तो आप दूना क्यों रख रहे हैं जो है, सीमित रखिए जो है।
सीमित रखिएगा तो एहसास होगा जो है कस्टमर को भी, और आप भी जो है आसानी से आप फ्री माइंड रहेंगे कि भाई मैं सीमित रखा हूँ और मेरे रेट पे कोई व्यापारी नहीं दे पाएगा। अगर आपका सीमित रेट है तो कोई नहीं दे पाएगा। और सब सब सारे दुकानदारों का सिर्फ यही मिजाज होता है, दूना पे सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट एक ही दिन में एक ही रात में जो है करोड़पति बनना चाहते हैं और दस हज़ार बीस हज़ार रुपये कमाना चाहते हैं, लेकिन कमा नहीं पाते हैं जो है। एक ही रात में एक ही दिन में जो है दस हज़ार बीस हज़ार कमाना चाहते हैं, लेकिन कमा नहीं पाते हैं जो है। और बहुत से दुकानदारों को देखा गया है कि उनकी दुकानदारी छः महीना साल भर में जो है टूट जाती है, उनके ग्राहक जो है बिखर जाते हैं। तो बिखरने का यही वजह है कि एक तो आपका सामान अच्छा नहीं है, महंगा है जो है, तो आप जो है अपने मार्जिन को सीमित रखिए। ये कुछ टिप्स है, कुछ आइडिया है, आप यकीन और विश्वास है कि आप कामयाब हो जाएंगे जो है।